Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. इस वीडियो में हम एक और बड़ी भर्ती की बात करने वाले हैं और ये भर्ती जो है एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की रहेगी। ये एक जो है आदिवासी छात्र को पढ़ाने के लिए स्कूल होते हैं। ऑल इंडिया कैंडिडेट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हर राज्य के लिए जो है पर्टिकुलर ये vacancy आउट होंगी। यहाँ पर आप लोग अगर टीचर लग जाते हैं तो आपको वहीं पर जो है वो रहना पड़ेगा, क्योंकि ये आवासीय विद्यालय हैं। डिटेल में जो है अब पूरी की पूरी जो है इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। पहले जो है नोटिफिकेशन जारी हुआ था कि कितनी पोस्ट पर जो है vacancy निकाली गई है, जिसमें ये चीज़ बताई गई थी कि कुछ जो स्टाफ की जो भर्ती की जाएगी, टीचिंग हो या नॉन टीचिंग, तो उसमें कुछ प्रमोशन के थ्रू भरे जाएंगे और कुछ एग्ज़ाम के थ्रू। तो हम बात करेंगे यहाँ पर एग्ज़ाम के थ्रू जितनी भी vacancy यहाँ पर आउट हुई है, आवेदन जो है वो बिल्कुल स्टार्ट हो चुके हैं। अदर यूट्यूब चैनल जो है आपको ये बता रहे हैं कि अभी जो है 2022 की डिटेल है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल फ्रेश जो यहाँ पर नोटिफिकेशन आया है उसकी हम बात करेंगे। बिल्कुल यहाँ पर देख सकते हो Eklavya model residential school staff selection exam 2023 का, ठीक है। तो हम वन बाय वन सारी चीज़ें देखेंगे। आप देख सकते हो अप्लाई करने का ऑप्शन भी जारी हो चुका है। सिलेबस जो है वो क्या रहेगा ये भी आपको यहाँ पता लगेगा, age, quallification, ठीक है, हर चीज़ हम देखेंगे, फीस क्या रहने वाली है। जिस तरीके से देखते हैं हम केंद्रीय विद्यालय का जो है सिलेबस रहता है, बिल्कुल उसी पैटर्न पर इसका सिलेबस भी रहता है। तो अब बच्चों के माइंड में ये रहता है कि हम जो है तैयारी किसकी करें। यहाँ पर मैं आप लोगों के जो है ये जो उलझन है इसको थोड़ा सा दूर करना चाहूँगी कि आप जो है वो तैयारी उसी चीज़ की करें जिसके लिए आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जो है श्योर हैं कि हम इसको निकाल लेंगे, इस एग्ज़ाम को निकाल लेंगे। फॉर्म आपको सभी के भरने हैं, क्योंकि बाय लक आप लोग जो है किसी का फॉर्म भरते हैं और आप उस, आपका उसमें सिलेक्शन हो जाता है, ऐसा भी हो जाता है। तो यहाँ पर आप लोग फॉर्म सभी एग्ज़ाम के फिल करेंगे, लेकिन तैयारी जो है केवल एक ही एग्ज़ाम की करेंगे, ठीक है। फोकस एक ही एग्ज़ाम के लिए रखेंगे ताकि उस पर हंड्रेड परसेंट दे सकें। यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ इंफॉर्मेशन बुलेटिन में क्या आया है, ठीक है। इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आपको हर चीज़ जो है वो पता लग जाएगी यहाँ पर कि application form for EMRS staff selection exam 2023, ठीक है। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा यहाँ पर और सारी डिटेल जो है यहाँ 33 पेजों की है ये, ठीक है, 33 पेजों की है। तो डिटेल में आप लोग जो है बिल्कुल साइट पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि प्रिंसिपल के लिए 2000 जो है फीस रहेगी, पीजीटी के लिए 1500 रहेगी, नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए 1000 रहेगी। जैसा मैंने आपको बताया केंद्रीय विद्यालय का जिस तरीके से रहता है फीस, सिलेबस बिल्कुल वैसा ही है।
और बाकी जैसे एडमिट कार्ड जब जारी होंगे तो ये सारी आपको जो है वेबसाइट पर नज़र आएगा। एग्जामिनेशन जो है, एग्जामिनेशन ये भी आपको नज़र आएगा साइट पर ही आगे चल के। अभी तो एग्ज़ाम क्या, अभी फॉर्म ही नहीं भरे गए हैं, तो आप लोग जो है वो फॉर्म भरें क्योंकि आवेदन जो है स्टार्ट हो चुके हैं। एग्ज़ाम आपका कितने मिनट का होगा? 180 मिनट का तो टीचिंग स्टाफ का होगा। टीचिंग स्टाफ यानी प्रिंसिपल की और पीजीटी जो टीचर्स हैं उनकी, और 150 मिनट का जो है वो नॉन टीचिंग स्टाफ का होगा, ठीक है। और नेक्स्ट हम बात करेंगे, यहाँ पर देखिए कितनी पोस्ट के लिए था, यदि आप भूल गए हैं तो बिल्कुल आप देख लें। यहाँ पर जिनका एग्ज़ाम होगा तो उसके लिए प्रिंसिपल की 303 vacancy है, पीजीटी के लिए दो हज़ार दो सौ छियासठ हैं, अकाउंटेंट के लिए 361 हैं। ये सभी जो हैं नॉन टीचिंग स्टाफ में आ जाता है, ठीक है। और टीचिंग स्टाफ में प्रिंसिपल और पीजीटी की हैं। तो आप अपना जो है वो सब्जेक्ट भी देखेंगे। अभी पहले मैंने जो है इसका जो है पूरा वीडियो बनाया था, यदि आपने नहीं देखा है उसको भी देखिएगा। तो लेकिन मैं आपको इस वीडियो में सारी चीज़ें जो है, सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो बता दूंगी। तो यहाँ पर जो कई बच्चे सोच रहे हैं कि vacancy पहले तो अधिक थी, ये कम क्यों नज़र आ रही हैं, वहाँ पर जो है वो पहले ही ये चीज़ जो है वो बताई गई थी कि जैसे कि पीजीटी इकोनॉमिक्स अगर सब्जेक्ट है तो उसमें जो है वो हंड्रेड परसेंट क्या होगा, एग्ज़ाम के थ्रू लिए जाएंगे। लेकिन अदर सब्जेक्ट भी ऐसे हैं जहां पर प्रमोशन के थ्रू लिए जाएंगे। तो ये बिल्कुल इतनी vacancy जो दिख रही हैं इसी इन्हीं पर जो है यहाँ एग्ज़ाम लिया जाएगा इन सभी का, ठीक है। कैटेगरी वाइज जो भी फ़ायदा है वो सभी बच्चों को यहाँ पर मिलेगा। यानी EMRS की जो vacancy जिस स्टेट के लिए आप भरोगे तो उस स्टेट का जो है आरक्षण का फ़ायदा आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। तो प्रिंसिपल के जो है यहाँ पर आप देख सकते हो कि हाँ जो भी जो आरक्षण है वो जैसे ईडब्ल्यूएस है इसकी 30 सीटें हैं रिजर्व, ओबीसी की 81 है, एससी की 45 है, एसटी की 22 है, यानी टोटल जो है वो कितनी है, 303 है। पीजीटी की जो सब्जेक्ट हैं वो आप देख लें कि आपका जो है कौन सा सब्जेक्ट है, आप ज़रूर इसको अप्लाई करेंगे। बहुत अच्छा जो है यहाँ पर आप लोगों के रहने की सुविधा, बच्चों को पढ़ाने के लिए जो हर चीज़ जो है वो आपको यहाँ अवेलेबल रहती है। यहाँ सब्जेक्ट है English, Hindi, math, chemistry, physics, biology, history, geography, commerce, economics और कंप्यूटर साइंस, ठीक है। ये सारे जो है सब्जेक्ट हैं। दो हज़ार छियासी जो है यहाँ पर पोस्ट हैं। उसके अलावा जो है देखते हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर जो है इसमें थर्ड लैंग्वेज के लिए अगर फॉर्म भरना चाहते हैं तो यहाँ लैंग्वेज जो है मराठी, उड़िया, तेलुगु, संस्कृत, बंगाली, संथाली, इसमें आपने अगर पोस्ट आपने अगर पीजी किया हुआ है तो आप जो है वो अप्लाई कर सकते हो। कैटेगरी वाइज जो है वो मैंने आपको बता दिया कि यहाँ बेनिफिट जो है वो मिलता ही है, क्योंकि हर बच्चा जो है वो अपने स्टेट में ही फॉर्म भरेगा इसका। इसके अलावा नॉन टीचिंग स्टाफ जो है इसकी चौदह सौ तिरानवे है टोटल।
नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं इम्पोर्टेंट, यहाँ पर पे क्या रहेगी, पेमेंट आपको जो है वो क्या मिलेगा। तो पेमेंट बहुत अच्छी खासी जो है वो आपकी यहाँ वेतन रहता है, आप देख लीजिए कितनी मोटी जो है वो तनख्वाह आपको यहाँ मिलने वाली है। लेकिन तनख्वाह अगर अच्छी होती है तो उसके लिए मेहनत भी जो है वो बहुत अधिक करनी पड़ती है, ठीक है। यहाँ एग्ज़ाम जो है आपका ओ एम आर बेस्ड होगा, यानी पेन paper होगा, ऑनलाइन नहीं होगा paper, यहाँ पर ऑफलाइन मोड होगा, यानी पेन paper वाला होगा। तो अब आप देख लीजिए यहाँ पर जो प्रिंसिपल की जो पोस्ट है तो उसमें 130 मार्क्स का जो है वो आपका एग्ज़ाम होगा, 40 मार्क्स जो है वो आपके इंटरव्यू के होंगे और लैंग्वेज का जो test होगा वो 20 मार्क्स का होगा। किस तरीके का जो है वो रहने वाला है यहाँ सिलेबस, तो प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए जो है यहाँ पर आप देख सकते हो रीजनिंग आएगी आपकी 10 मार्क्स की, जनरल अवेयरेंस आएगा 20 का, ठीक है। लैंग्वेज में हिंदी इंग्लिश आपसे पूछी जाएगी 10-10 मार्क्स की, यानी 20 मार्क्स का। इसके अलावा जो है आपकी जो अकेडमिक जो आपका सिलेबस है वह आपका 50 मार्क्स का पूछा जाएगा, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंस जो है उसका 50 मार्क्स का। ये है किसके लिए, प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए। मैक्सिमम बच्चे जो है वो पीजीटी का ही भरेंगे। पीजीटी का जो सिलेबस जो है वो आप अच्छे से देख लें। जनरल अवेयरेंस आएगा 10 मार्क्स का, रीजनिंग आएगी 10 की, आईसीटी की जो नॉलेज है वो पूछी जाएगी, यानी कंप्यूटर की पूछी जाएगी 10 मार्क्स की, टीचिंग एप्टीट्यूड 10 मार्क्स का पूछा जाएगा। इसके अलावा 80 मार्क्स जो है वो आपका सब्जेक्ट से संबंधित रहेगा, ठीक है। और लैंग्वेज जो है उससे संबंधित आपके 10-10 मार्क्स के, यानी कि 20 मार्क्स के आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, 20 मार्क्स के ही होंगे। उसके बाद नॉन टीचिंग स्टाफ की जो है वो आप देख लीजिएगा यदि आपको जो फॉर्म भरना है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर टीचिंग स्टाफ के लिए ही जो है यहाँ पर मैं सबसे पहले जो है प्रेफर देती हूँ। सिलेबस जो है फॉर एग्जामिनेशन आप जो है खुद इसको सर्च करें E M R S dot tribal dot government dot in. जैसे ही साइट पर जाएंगे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, सिलेबस, क्या फीस रहेगी, कैसे अप्लाई करना है, हर चीज़ आपको पता चलेगी। अब हम बात करने वाले हैं quallification की, कि आपकी क्या quallification है। यहाँ पर प्रिंसिपल के लिए देखिए 50 साल जो है वो आपकी होनी चाहिए और यहाँ पर जो है एज रिलैक्सेशन जो है वो आपको मिलता ही है आपकी कैटेगरी का। यहाँ पर मांगा गया है quallification मास्टर डिग्री मांगी गई है, साथ में बीएड मांगी गई है और 12 साल का जो है वो आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। किसका एक्सपीरियंस मांगा गया है, प्रिंसिपल का, पीजीटी के या टीजीटी का। उसके बाद पीजीटी में जो है वो 40 साल मांगी गई है, ठीक है। पीजीटी में 40 साल है, तो 40 साल काफ़ी है। इसके अलावा भी जो है यहाँ पर एज रिलैक्सेशन जो है और भी मिल रहा है, आरक्षण और भी मिल रहा है। quallification अगर आप देख सकते हैं तो ये मैंने आपको बता दिए सारे सब्जेक्ट, इन सब्जेक्ट की जो है वो vacancy है। English, Hindi, physics, chemistry, mathematics, bio, history, geography, commerce और इकोनॉमिक्स। इसके अलावा जो है वो रीजनल लैंग्वेज की भी है, ठीक है। यहाँ पर जो है वो आपको पता लगी 40 साल।
इसके अलावा जो है आपने एमए तो किया ही हो, साथ में जो है वो बीएड डिग्री भी कर रखी हो। पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए जो है एज जो है वो 40 ईयर है, यहाँ पर बीएड नहीं मांगा गया है। मांगा गया क्या गया है यहाँ पर एमएससी कंप्यूटर साइंस या आईटी से मांगा गया है। एमई और एमटेक आपने अगर किसी भी यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट से किया है तो आप अप्लाई कर सकते हो। अकाउंटेंट के लिए जो है वो आपने कॉमर्स में जो है वो डिग्री की होनी चाहिए। इसके अलावा नॉन टीचिंग स्टाफ की अगर बात करें तो देखो थर्टी ईयर एक तो एज रहती है यहाँ पर, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड मांगा गया है आप लोगों के लिए जैसे एक ही फॉर्म भरने के लिए। पैंतीस वर्ड्स पर मिनट जो है इंग्लिश टाइपिंग के और हिंदी के दोनों के मांगे गए हैं। अगर आप जो है वो इसका भरना चाहते हैं लैब अटेंडेंट का, तो यहाँ पर भी एज जो है वो थर्टी ईयर है। साथ में जो है वो आपको उम्र का जो है वो आरक्षण तो मिल ही रहा है, यहाँ पर टेंथ मांगा गया है, ठीक है। इसके अलावा आपके पास कोई सर्टिफिकेट और डिप्लोमा जो है वो लेबोरेटरी टेक्निक का होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन का मैंने आपको बता दिया है कि पहले से ही जो है वो एज 40 साल 50 साल जो है वो आपकी रखी गई है। साथ में आपको पाँच साल, तीन साल, पंद्रह साल आपका जो भी आ, आपकी कैटेगरी है उसका आपको फ़ायदा मिलता ही है। अब हम बात करेंगे कि आपका एग्ज़ाम जो है वो कहाँ होगा। तो यहाँ पर जो है सिटीज़ दी हुई हैं, वहीं पर आपका एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पर कई सिटी दी हुई हैं। देखिए स्टेट जो है अंडमान निकोबार है तो यहाँ पोर्ट ब्लेयर में जो है एग्ज़ाम होगा। आंध्र प्रदेश है तो विजयवाड़ा में, अरुणाचल प्रदेश ईटानगर में। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, दिल्ली के अगर हैं तो न्यू दिल्ली में जो है वो आपका एग्ज़ाम होगा। गुजरात के हैं तो गांधीनगर में, हरियाणा के हैं तो चंडीगढ़ में। यहाँ पर अगर हम rajasthan की बात करें तो rajasthan के जो इसी स्टेट का जो एग्ज़ाम होगा ये जयपुर सिटी में लिया जाएगा, ठीक है। और उत्तर प्रदेश से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपका एग्ज़ाम जो है वो लखनऊ में होगा, ठीक है। तो ये जो है सिटी जो है वह भी बता दी गई है कि कहाँ पर जो एग्ज़ाम होगा। थर्टी थ्री पेजेस का जो है ये पूरा जो है इंफॉर्मेशन बुलेटिन था जो मैंने आपको बता दिया है। सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो मैंने आपको दे दी है। इसके अलावा एक और जो है वो एडवर्टाइजमेंट जो है वो इसमें दी है और वो क्या है, चलिए इसको भी हम पढ़ लेते हैं, जो कि बिल्कुल अभी की है, लेटेस्ट ही है। एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय स्टाफ चयन परीक्षा 2023 भारत सरकार के जनजातीय कार्य मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संगठन राष्ट्रीय आदिवासी छात्र शिक्षा समिति, ठीक है। तो ये भारत सरकार के जो जनजातीय कार्य मंत्रालय है तो इससे है रिलेटेड एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूल, जिसमें शैक्षिक और गैर शैक्षिक यानी टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए जो ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं, ठीक है। तो आप आवेदन जो है स्टार्ट हो गए हैं और आप लोग जो है वो अपनी शैक्षिक योग्यता, शिक्षण अनुभव जो भी मैंने आपको अभी बताया है तो वो सब जो है देख कर अच्छे तरीके से उसके बाद जो है वो आप लोग फॉर्म भरेंगे। यहाँ पर जो है साइट मैंने आपको पहले भी बता दी थी, दोबारा जो है वो आप इसको देख लें, ठीक है। अब जो है यहाँ पर कि जो उम्मीदवार हैं वो आवेदन जो है वो कर सकते हैं इकतीस सात दो हज़ार तेईस तक, ठीक है। इसको याद रखना है आपको, इकतीस जुलाई तक ही जो है वो आप फॉर्म भर पाओगे।
तो सारी जानकारी जो है वो मैंने आपको दे दी है। अब किसी के दिमाग में ये चीज़ नहीं होनी चाहिए कि हमें इसकी जो है वो जानकारी नहीं मिली है। क्या जो है वो quallification है, उम्र क्या मांगी गई है, कब से जो है वो फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, स्टार्ट हो चुके हैं, अप्लाई का ऑप्शन आ गया है तो स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप लोग जो है फॉर्म भरें। लास्ट डेट जो है वो इकतीस है। इसके अलावा अगर आप जो है सिलेबस जो है वो चेक करना चाहते हैं तो साइट पर सिलेबस जो है वो चेक करें। प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए सिलेबस भी दिया हुआ है। यदि आप अप्लाई करते हैं तो आपको सारी चीज़ें जो डिटेल में यहाँ पर आ जाएंगी, ठीक है। पीजीटी का सिलेबस भी दिया हुआ है। तो और भी कोई अगर news स्टूडेंट के लिए होगी तो मैं ज़रूर आप लोगों को बताऊंगी। वीडियो जो है देखने के लिए बहुत बहुत जो है वो धन्यवाद। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक किया करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आगे आने वाले जो भी वीडियोज़ हैं वो आप लोगों को मिल सकें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.